प्रदेश भर में चल रही विकास सियात्रा के अंतरगत मुख्य मंत्री सिवराज सिह चोहान सौमवार शाम को बेटमा पहुचे। इस दोरान उन्होंने पूर्व वन मंत्री स्वरहिय दादा निर्भई सिह पटेल की बेटमा के राजबाडा चोक इस्थित आदम कद प्रतीमा का लोकारपन किया। मुख्य मंत्री ने बेटमा को सोगा देते वे घोशना की कि अब बेटमा नगर को तहसिल का दर्जा दिया जाएगा। वहीं अगले सत्र से कॉलेज भी शुरू कर दिया जाएगा। उन्होंने नगर की मुख्य सड़क को लेकर कहा कि इसे एक आदर से सड़क बनाया जाएगा। इसके अलावा भी मुख्य मंत्री ने कुछ और महतवर्न घोशनाय की। मुर्ती अनावरन के पश्चात अपने उद्बोधन भाषन में पूर्ववन मंत्री सुर्गिय दादा निर्भई सीह जी पटेल को याद करते वे उनके किये गए कारियों की सरहना की। 22 मिनिट से भी अधिक के अपने भाषन के दोरान सीयम ने कॉंग्रेस की जम कर खिचाई की। वही मुख्य मंत्री ने 8 मार्च से शुरू होने वाली मुख्य मंत्री बहना योजना के बारे में भी जानकारी दी। इस अउसर पर प्रदेश सरकार की योजनाओं में पात्र को चेक वह अन्य सामगरी का वित्रण किया गया। कारिक्रम में इंदोर सांसत सहीत पार्टी के समस्त जीला इस्तरिय कारी करता वह नेताओं की उपसिती रही। बैटमा इंदोर से राजन्द सुर्यवंशी की रिपोर्ट। इडia का में वतने अ're करता हुए । इस्तर नेता साथी पदाधिकारीगन, मेरी बहनों, मेरे भाईव, भामजे भामीयों, दौनों हाजोर के आप सब को पुराम करता हूं, आप सब को राम राम करता हूं, बहुत दूनों बाद देपालकुर बेटमा आना हुआ है, बेटमा बहुत दूनों बाद आया है, लेकिन आया हूं, तो खाली हाथ नहीं आया हूं, मुझे पहले से ही मनोजी ने, संकर जी ने, ये कह दिया था कि भाई साब कियाँ तेहसील तो बनाई देना तो इस दिकास स्यात्रा के दोरान हम आज ही फैसला कर रहे हैं बेटमा को तहसील का दर्जा दिया जाए बेटमा में आपने मेरे भंज़े भंजी होने भंझे भंज़े है की नहीं तो कालेज चाहिए गा या इसनाद कोटर चाहिए ना इसनाद कोटर चाहिए अभी कालेज नहीं है और इसी साल अगले सत्र में मतलब जुलाई से जो सुरू होगा कि अब तो ये फरवरी चल रही है इसलिए अभी कालेज खोलने का कोई फायता नहीं कि बढ़ाई परिक्षा आ गई लेकिन अगला सत्र जो जुलाई से प्रारंब होगा बेटमा में कालेज प्रारंब कर दिया जाए देखिए मैं आप सबके दिल की बात जाता है किसान को और कुछ मत दो बस पानी दी दो तो किसान की जिंद्गी संबर जाती है जला याद करो मेरे बेन और बेन पचास साल कांग्रेस पे राच किया नर्मदा जी कल-कल छल-छल करके बहती थी और एक जमानत जब कांग्रेस की स कांग्रेस की मुख मंतरी होते थे उस समय बिधान सभांब ये मांग हूँ थी कि नर्मदा जी का पानी छिप्रा में डाला जाये तो उस समय के मुख मंतरी ने क्या दिया था impossible असंभव है ये हो ही नहीं सकता लेकिन मैंने जब ये देखा मुखवंदी बनने के बाद कि पूरे मालवा में हो चाहे मिमार में हो अगर सचाई की जबस्ता करनी है तो साधन एक ही है नर्मदाजी का पानी है और नर्मदाजी का पानी क्योंकि नीचे है नर्मदाजी हमारे मालवा का पठार उंचा है इसलिए नहर खोद के नहीं लाया जा सकता मैंने देजबर के इंजीनियर्स बुलाई विशेशक के बुलाई उन से चटकावर बाच्चीत की और मैंने का कैसे संभव बताओ तो उन्हें का ग्रेव की से तो संभव ही नहीं है तो मैं नहीं का कैसे संभव हो सकता है मैं तो संभव करना चाहता हूँ और जब रुप्या की बात आई गई तो आज मेरी बेहने भी बैठी है यहां पे वो लेके आई है लाड़ला भीया अलागला को मुझे तक्तियां दिखा रही थी पीछे से दिखाई दे रही थी सुनो मेरी बैठो एक नहीं अने को योजना बनी है लेकिन आज वो भीया और मामा यह लिखके लेके आई है तो सुनो मेरी बैठो अपनी बेटियों के लिए भांजियों के लिए लाडली लक्ष्मी योजना तो मैंने पहले बनाई है चाबाली स्लाख लाडली लक्ष्मिया है अब उसकी आज मैं बात नहीं करूगा अब मैं नई योजना बनाएख दी है मैंने वह मुक्मंत्री लाडली बहना योजना यह लाडली बेहना योजना क्या है देखो मेरी बेहनों मैंने बेहनों की अच्छी तरह जानता हूँ मैंने बेहनों के दर्द को अपनी आँखों से देखा है कई बार पैसा पास में ना होने के कारण अच्छोते छोटे खर्चए नी उठा पाती बच्चों को दूद नहीं पिला पाती फाल समजी नहीं खिला पाती डाल का इंभला ने कर पाती सिवराग कुछ और फिर्द बेहनों कर बी ना हो लिए योजन्या बनाई कि एक हजार रुपया खाते में डालना बंद कर दिया तो मैं आपको अश्यर जनक बाद बता रहा हूं उन पहनों सब्दी भी खरीदी, डाल भी खरीदी, किराना भी खरीदा, परिवार की हालत बदल दी, मेरे बहनों और भाईयो, महला अगर ससक, तो परिवार ससक, परिवार ससक, तो समाज ससक, और समाज ससक, तो देश ससक होगा, मेरे बहनों और भाईयो, देश ससक होगा, और इसलिए, मै हमारी जितनी भी बहने हैं वो गरीब घर से आए या पांच एकर तक की जमीन जिनके पास हो पांच एकर तक का किसान हो ये सारी बहने कोई जा तुकी हो कोई समाज की हो मुझे कोई फरक नहीं पड़ता बहने तो बहने होती है मेरे बहनों और भाईयो हर एक बहन को एक हजार माझना उनके खाते में releases 12000 साल को कौन बनेगा तो मैं उसके विस्तार में लाना यह वैट मैं बाल आप से ये कहने आया हूं कि अगर हमारी बात अच्छी और सच्छी है अगर आपको लगता है गर भारती जंता पारिटी की सरकार के साथ चलना चाहिए विकास के साथ चलना चाहिए जन कल्यान के साथ चलना चाहिए तो आओ मामा के साथ चलो भारती जनता पार्टी की सरकार के साथ चले। दिकास के काम करने वाली इस टीम के साथ चलो और हम एक नया इत्हास रुचें दिकास का और्जन कल्यार का बेटमा और देपारपुर को भी स्वरगी इंदिर्वेश सिंग पड 사 जी कि सपनों के हिसाब से आगे ले जाने का काम करें मैं आप सब का स्पेह भी चाहता हूं आशीरवाद भी चाहता हूं ऐसा प्रसासन जो गाउंगा हो जाके जनता की समस्या का समधान कर रहा हो आप बताओ कांग्रेस के राज में संभव था क्या जोर से बताओ संभव था क् इतने विकास के काम कांग्रेस ने कभी किये थे क्या कांग्रेस होती तो पहनों के खाते में पैसर डालती क्या किसान के घाते में सम्मान निदी आती क्या तो आईए मेरे साथ संकल्ब कीजे कि मामा के साथ चलेंगे भाजपा की सरकार के साथ चलेंगे मोधी जी के साथ हैं दोनों म५्थी बांध के भारत माता की जिए हार नर्म दे आज चारों अगर पंच आज विकास यात्रा के दुरान स्वर्गी पिदाजी दादा निर्भाई सेंग जी पटेल की मुर्ति का अनावरण करने के लिए माननी मुख्यमंतरी जी बेटमा हमें पदा रहे थे इस विकास यात्रा के अंतरगत हमने उनसे जो भी डि पुराने नेता के वादे थे उन्होंने नहीं बनाया पर माननी मुख्यमंतरी जी से बात की हमने तो उन्होंने अभी यह गोशना भी की और साथ में गाड़ी में बेटते से ही निर्देश भी देती है कि सड़क का काम जल से जल शुरू हो जाए यह सारी योजना है यह तुरंत चालू हो जाएगी इसके अलावा माननी मुख्यमंतरी जी से हमने तीन चार बड़ी-बड़ी लिखने करके मंजूर हो जाएई फिर नर्विदा का जल हम एक नर्वादा की लाइन तो लाकर करके हमने कहीं गाउन में दे दिहें त्रेपंद चोपंंगाउंल में हमने नरुदा जी उपांदियम से सिचाई कर रहें अब अब और लाइन लाकर के सो से अधिक गाउं को पार्टी का विधायक बने और उसके बाद में ये युजना चलू हो तो उन्होंने सहर्ष श्विकार किया और जल्द ही नर्बदा जी की एक और लाइन देपालपूर में आने वाली है पर मान्य मुख्यमंत्र जी पदार है और उन्हें बहुत सारी सोगाते दी है तहसील का दर्जा दिया है रोड सासीमेंट कांकरेट बनाने का और महाविद्याले खुलने का इसलिए में बेटमा के सभी धर्म बेटमा नगर की जनता को मैं हज़ाई से धन्यवाद करती हूं और अबहरत दश्करती हूं है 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 अब देख रहे हमारा चैनल आज जब्ली 24 न्यूज हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे डेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भीना पुले